राजनीती की यह चाहत है कि टुकडे-टुकडे हो जाए समाज क्यों जब आप रोटी खाने के लिए बैठते हैं आपकी माँ तो पूरी बेल करके बड़ी बनाती है लेकिन फिर आप खाने के लिए टुकडे-टुकडे करते हैं ऐसे ही जब समाज एक जुठ होगा तो राजन एसे प्रयास राजनीतिकों की द्वारा खुब किये जाते रहे हैं अंग्रेजों के समय से ही ये कहावत हमारे समाज में आ चुकी है कि राजनीती का नारा है बांटो और राज करो तो बांट करके राज होता है तो ऐसी परिस्तिती में हिंदू समाज इधर राजनीती की नहीं देख पा रहे हैं इसलिए वो हिंदू समाज में पूट डालने के लिए तरह तरह के प्रयास कर रहा है उत्तर प्रदेश में राम चरित मानस की एक पंक्ति को ले करके अंदोलन किया जा रहा है यहाँ पर आदिवासीयों को कहा जा रहा है कि तुम हिंदू नहीं हो औ पाइपुर जो आज बसा हुआ है न ऐसा नहीं है कि सदा से ऐसे ही बसा था यहां भी जंगल था फिर जंगल खतम होते गए बस्तियां बस्ती गई तो हम भी जंगली थे हम भी आदिवासी बनवासी थे जो जो शब्द कहना चाहिए हम किसी को छोटा दिखाने के लिए में रहना पड़ रहा है कंकरीट के जंगल में नियती है हमारी तो कंकरीट के जंगल में कोई आगर बनवासी आकर के रह जाए तो क्या वो बनवासी नहीं रह जाएगा वो तो बनवासी तो ओरिजिन रहेगा ना ऐसे हम लोग भी जंगल के ही रहने माले हैं हमारी भी आज भी आज भी हमको पूल की जरूरत पढ़ती है आज भी हमको पत्ली की जरूरत पढ़ती है आज भी हमारे जो भी हमारी ये गेशाला अभी भी घास पूस्स से ही बनती है तो हम भी उसी परंपरा के हैं आदिवासी बनवासी कहो जंगली कहो बनवास पानप्रस्त कहो जो कुछ कहो हम में और आज के जिनको आदिवासी नाम से पहचाना जा रहा हैं कोई अंतर नहीं है को चुछ नहीं हैं proportion को लोगोशा यह actu पर आदिवासीयों का प्रभाणध स्वीधा ने रहा the तो केवल सहर में रह जाने मातर से किसी की आदिवासिता समापत नहीं हो जाती हम और वो दोनों एक हैं दोनों की पुजाविदी एक है दोनों की रहने सहने का तो तरीका भी एक है हम एक हैं हाँ राजनीतिक लोग हमको माटने का प्रयास जरूर करते रहते हैं बीच में अंग आजनितिक प्रयासों में नहीं आना चाहिए, क्योंकि जब उनका टुपड़ा होगा, तो एक समय उनको अच्छा लग सकता है, लेकिन अपने बिहत्तर हिंदू परिवार से अलग हो करके उनकी शक्ति बहुत कम हो जाएगी, तो हम नहीं चाहेंगे कि कोई कम शक्ति वाला हो हो जाए हमारी शक्ति मिलकर के एक है और वो बनी रहनी चाहिए.